प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में आपको पढ़ाने जा रहे हैं कहानी। कहानी का नाम है पेड़ों से दोस्ती। कौन कहानी पढ़ेंगे? पेड़ से हमें क्या करना चाहिए? दोस्ती करना चाहिए। क्या करना चाहिए? बात करीब तीन सौ साल पुरानी है। कितना साल पुरानी बात है? तीन सौ साल पुरानी है। राजस्थान के खेजड़ली गांव की एक लड़की थी। राजस्थान के खेजड़ली गांव के कौन थी? एक लड़की थी जिसका नाम क्या था? अमृता। नाम क्या था उस लड़की का? अमृता। उसके गांव में खेजड़ली के बहुत पेड़ थे। अमृता के गांव में क्या कौन चीज किस चीज़ के पेड़ थे? खेजड़ली के बहुत पेड़ थे, जिसकी छाया में अमृता अपने साथियों के साथ खेलती थी। जिसकी छाया में अमृता क्या करती थी? अपने साथियों के साथ खेलती थी। खेजड़ली की फलियों की सब्जी बनती है। खेजड़ली पेड़ की फलियों की क्या बनती है? सब्जी बनती है। तथा इसकी छाल दवा के काम आती है। इस पेड़ से देखिए कितना फायदा है। इसके फलियों का सब्जी बनती है तथा इसकी छाल से क्या बनती है? दवा के काम में आती है। दवा बनता है इसका छाल से क्या बनता है? दवा। समय बीतता गया, अमृता बड़ी हो गई। समय बीतता गया और अमृता क्या हो गई? बड़ी हो गई। एक दिन वह अपने पेड़ों के बीच वह क्या की एक दिन वह अपने पेड़ों के बीच खेल रही थी। एक दिन क्या की अपने पेड़ों के बीच खेल रही थी। तभी उसने देखा कुछ अनजान लोग कुल्हाड़ी लेकर चले आ रहे थे। एक दिन क्या वो कर रही थी? पेड़ों के बीच खेल रही थी। तभी कुछ अनजान लोग कुल्हाड़ी लेकर के चले आ रहे थे। पता चला कि राजा का महल बन रहा है। पता क्या चला? राजा का महल बन रहा है, जिसके लिए लकड़ियों की जरूरत है। जब महल बनेगा या घर बनेगा तो उसके लिए किस चीज़ का जरूरी होगा? लकड़ी का जरूरी होगा, जरूरत है। वे लोग राजा के आदमी हैं। जो आदमी आए थे अनजान लोग कुल्हाड़ी लेके, कौन थे? राजा के आदमी तथा लकड़ियां लेने आए हैं। उन लोगों ने लकड़ियां काटने का प्रयास किया। उन लोगों ने राजा का आदमी क्या किया? लकड़ी काटने का प्रयास किया। तो अमृता ने इसका विरोध किया। अमृता ने क्या किया? इसका विरोध किया। अमृता विरोध किया। वह पेड़ से लिपट गई। वह क्या की? पेड़ से लिपट गई। राजा के आदमियों ने क्रोधित होकर कुल्हाड़ी से अमृता पर वार कर दिया। राजा के आदमियों ने क्रोधित होकर अमृता को क्या किया? पेड़ काट दिया, पेड़ ही काट दिया। अमृता के पेड़ कट गए, लेकिन वह पेड़ को अपने हाथों से जकड़ी रही। पेड़ को बचाने के लिए अमृता द्वारा किए गए साहसपूर्ण प्रतिरोध ने गांव वालों को झकझोर कर रख दिया। अमृता बोली, क्यों ना मेरा जान चले जाए, लेकिन हम पेड़ को काटने नहीं देंगे।
और परेशान एकदम हो गई, बोले हमको मार दीजिए जान से, लेकिन पेड़ को काटने नहीं देंगे। पेड़ से इतना दोस्ती था किसको? अमृता को। देखते ही देखते गाँव वाले पेड़ों को काटने से बचाने के लिए एकजुट हो गए। सभी लोगों, सभी लोग पेड़ से लिपट गए। राजा के आदमियों ने आवेश में आकर पेड़ से लिपटे हुए गाँव वालों पर अंधाधुंध वार करना शुरू कर दिया। लगभग तीन सौ गाँव वाले मारे गए, जान से मार दिया तीन सौ आदमियों को। जो जो पेड़ से मानवे न करता था, पूरा गाँव वाला बोलता था नहीं पेड़ को पहले हमको काटो तब पेड़ को काटना, पेड़ को काटने नहीं देंगे, क्यों न मेरा जान चले जाए। और राजा का आदमी था, लगभग तीन सौ आदमी को मार दिया, वो मार काट करके चले गए। पेड़ों के प्रति लोगों का प्यार और बलिदान देखकर राजा पर गहरा असर हुआ। उसने आदेश दिया कि इस इलाके में कभी कोई पेड़ नहीं काटेगा और ना ही कोई शिकार करेगा। यहाँ के लोग आज भी पेड़ और जानवरों की रक्षा करते हैं। वहाँ के लोग क्या करते हैं? पेड़ और जानवरों की रक्षा करते हैं। रेगिस्तान में होते हुए भी यह इलाका हरा भरा है। रेगिस्तान में होते हुए भी यह इलाका कैसा है? हरा भरा है। तो कैसे लगा कहानी? बहुत कैसे लगा कहानी? अच्छा लगा। तो इस कहानी से हमें यही सीख मिलता है कि हमें पेड़ों से दोस्ती करना चाहिए और पेड़ लगाना चाहिए। प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।